मैंने इससे बड़ा स्काम विश्विम नहीं देखा है और जिस तरह से इस स्काम को एंडल किया जा रहा है यह बहुत दुख की बात है जो investigation है उस पे कोई confidence नहीं है जो जिस तरफ investigation जाना चाहिए वो जानी रहा है एक प्रकार से एक इंडिया की सबसे बड़ी cover-up story हम देख रहे हैं हम Supreme Court में शीगर जा रहे हैं जो आज भी दो deaths हुई है उसके बारे में भी हम Supreme Court को बताएंगे जो अधिकरित सूतुर हैं बताते हैं कि 42-43 deaths हो चुकी है STF agree करता है कि 23 deaths हो चुकी है और 2 hours pad कर लीजी तो 25 हो गए मुझे लगता है इससे बड़ा शर्म की कोई बात नहीं हो सकती कि आज तक इस इतने बड़े scam में जो 7.5 करोड पीपल को affect करता है उस पे जैसे पब्लिक चाहती है कि independent investigation वो नहीं हो पा रहा है